हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel EXAM 4U में। दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है गाइज। आपका यूपी JUNIOR AIDEDTEACHER का एग्जाम कराया गया, एग्जाम सभी का हो चुका था, आंसर की आपकी आ चुकी है। आंसर की के बाद में सभी बच्चों ने काफ़ी कट ऑफ भी देख ली होगी। दोस्तों 100% सटीक जानकारी विश्लेषण करके मैं आपके लिए नई कट ऑफ लेकर आया हूं। जो वीडियो आपने अभी तक देखी होगी सभी वीडियो फेल हो जाएगी अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। आंसर की के बाद की सटीक कट ऑफ आप इस वीडियो में जानेंगे, सब्जेक्ट वाइज और कैटेगरी वाइज। जो अभी वीडियो आपने देखी थी सभी वीडियो भूल जाएं, अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं, ये समझ लीजिए इतने नंबर आपके हैं तो सिलेक्शन आपका पक्का है, लिखवा के ले लो आज ही। इतने नंबर पर आपका सिलेक्शन होने वाला है गाइज। यूट्यूब पर पहली बार आप ये वीडियो देखोगे। सबसे शानदार और जानदार वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। अगर आप गाइज चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। आपका पेपर कराया गया यूपी JUNIOR AIDEDTEACHER का, उसके बाद आंसर की आपकी कल आ गई है, यानी 22 अक्टूबर में आपकी आंसर की आ गई है। अब बात कर लेते हैं आपकी कट ऑफ की कैटेगरी वाइज। कमेंट बॉक्स में सभी का कमेंट आना चाहिए, आपकी कैटेगरी और मार्क्स कितने बन रहे हैं आंसर की के बाद। दो पार्ट में गाइज आपका पेपर था, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन था आपका जनरल साइंस यानी सामान्य अध्ययन, सामान्य ज्ञान का, जिसमें आपको 50 नंबर थे। 50 नंबर में से अगर गाइज अगर आपके 35 प्लस नंबर आ रहे हैं, ये समझ लीजिए पार्ट फर्स्ट आपका क्लियर हो गया। इतने नंबर आपको चाहिए ही चाहिए, क्योंकि इतना हार्ड पेपर भी नहीं था कि आप 35 नंबर भी ना लेकर आओ। 35 तो आपको चाहिए ही चाहिए है। अब बात कर लेते हैं पार्ट सेकंड में। पार्ट सेकंड में हिंदी था, किसी के पास इंग्लिश, किसी के पास साइंस, मैथ, संस्कृत, एसएसटी, इस तरह से सब्जेक्ट था आपका। तो गाइस पहले मैं आपको हिंदी की कट ऑफ बता देता हूं। अगर आपके पास हिंदी था, हिंदी में जनरल वालों के लिए 85 प्लस नंबर चाहिए ही चाहिए है, तभी आपका सिलेक्शन होगा गाइस, क्योंकि काफ़ी बच्चों ने पेपर दिया है, अच्छा खासा आपका पेपर हुआ है। बच्चे बोल रहे थे कि हमारे तो लगभग 90-95% ठीक हुए हैं, तो इतने नंबर तो आपको चाहिए ही चाहिए हैं। ओबीसी की बात कर लेते हैं, ओबीसी में 70 प्लस नंबर आपको चाहिए। एससी कैंडिडेट की बात कर लेते हैं, एससी कैंडिडेट के लिए 65 प्लस और एसटी के लिए 58 प्लस। अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं गाइस तो लिखवा के ले लो, सिलेक्शन आपका होने वाला है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से सभी लाइक्स और सब्सक्राइब जरूर कर देना EXAM 4U चैनल को। अब बात कर लेते हैं गाइस आपकी एसएसटी की।
जिसके पास एसएसटी था, जनरल वालों के लिए पिचहत्तर प्लस नंबर सफिशिएंट होंगे। अगर आप ओबीसी से हैं, अड़सठ प्लस नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे। एससी वालों के लिए बासठ प्लस नंबर सफिशिएंट होंगे और एसटी वालों के लिए अट्ठावन प्लस नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे, जिनके पास भी एसएसटी था। कमेंट बॉक्स में गाइस सभी का कमेंट आना चाहिए, कैटेगरी मार्क्स आपके कितने बन रहे हैं आंसर की के बाद। आंसर की के बाद की सटीक कट ऑफ आप देखेंगे, इतने नंबर पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बात कर लेते हैं इंग्लिश वालों की, जिसके पास इंग्लिश था पार्ट टू में। जनरल वालों के लिए लगभग 77 प्लस नंबर चाहिए ही चाहिए हैं। ओबीसी की बात कर लेते हैं, ओबीसी के लिए 70 प्लस नंबर चाहिए, एससी वालों के लिए 60 प्लस इंग्लिश में और एसटी वालों के लिए 50 प्लस। इतने नंबर अगर आपके हैं गाइस इंग्लिश में तो ये समझ लीजिए आपका सिलेक्शन हो गया। यूपी जूनियर एडिड जो एग्जाम दिया आपने उसमें टीचर आप बन जाएंगे। बात कर लेते हैं गाइस आपके संस्कृत वालों की। अगर वीडियो अच्छी लगती है गाइस लाइक शेयर और सब्सक्राइब में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। वीडियो को फैला देना अपने सभी दोस्तों के पास जिसने भी यूपी जूनियर एडिड टीचर का एग्जाम दिया है। बात कर लेते हैं जनरल वालों के संस्कृत के लिए 80 प्लस नंबर चाहिए ही चाहिए हैं, क्योंकि बच्चों का काफी अच्छा पेपर हुआ है। ओबीसी के लिए बहत्तर प्लस नंबर, अगर आप एससी कैंडिडेट है गाइस तो पैंसठ प्लस नंबर और एसटी वालों के लिए 60 प्लस नंबर। इतने नंबर हैं तो सिलेक्शन आपका होने वाला है। कमेंट बॉक्स में यह भी बताना कितने क्वेश्चन आपके आंसर की में गलती है। अगर आंसर की में दो से चार गलती है तो आपकी आंसर की रिवाइज जो आंसर की आती है वो नहीं आएगी। अगर दो या चार से गलती ज्यादा है आंसर की में तो आपकी रिवाइज आंसर की हंड्रेड परसेंट आएगी। बात कर लेते हैं साइंस एंड मैथ वालों की। साइंस मैथ वालों के लिए जनरल के लिए सत्तर से लेकर पिचहत्तर नंबर चाहिए गाइज, इससे कम पर आपका नहीं होगा। ओबीसी कैंडिडेट के लिए पैंसठ प्लस नंबर चाहिए। अगर आप एससी कैंडिडेट है तो साठ प्लस साइंस मैथ वालों के लिए और एसटी के लिए पचपन प्लस। इतने नंबर पर ही आपका सिलेक्शन होगा, तभी आप टीचर बनोगे, इससे कम पर आप नहीं बनोगे गाइस। तो सभी की मैंने आपको कट ऑफ बता दी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से और सब्सक्राइब कर देना गाइस। कमेंट बॉक्स में सभी का कमेंट आना चाहिए, कैटेगरी मार्क्स आपके कितने बन रहे हैं। वीडियो को सभी दोस्तों के अपने पास फैला देना, अपने सभी दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर देना, कंजूसी बिल्कुल भी मत करना लाइक शेयर सब्सक्राइब में। वीडियो अच्छी लगे तो फटाफट से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना EXAM4U चैनल को, बेल आइकन को ऑन जरूर कर लेना, क्योंकि जो भी अपडेट होगी हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी के साथ आपको EXAM4U चैनल पर ही देखने को मिलेगी। तो गाइज इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।